एक तरफ जहां बीते रविवार से रह रहकर जारी बारिश से यवतमाल जिले के दिग्रस तहसील का जनजीवन अस्त व्यस्त हो चुका है, वहीं दूसरी तरफ मंगलवार की सुबह साढ़े ग्यारह बजे दिग्रस शहर के आर्नी नाका पुल से गुजरने वाली धावंडा नदी में एक व्यक्ति के छलांग लगाने की खबर से हड़कंप मच गया, जिस वजह से घटनास्थल पर लोगों की भारी भीड़ उमड़ पड़ी। बारिश के चलते नदी में बड़े पैमाने पर बाढ़ का पानी भर होने से डूबने वाले व्यक्ति के बचने की कोई संभावना नजर नहीं आ रही थी। कुछ देर बाद अचानक उस व्यक्ति के शरीर में हरकत होती नजर आई और वह व्यक्ति पानी के बहाव में बहता नजर आया, जिसके बाद आर्नी नाका पुल पर उमड़ी भीड़ ने शोर मचाते हुए उसे बचाने के लिए हरकत शुरू की। इस दौरान नगर पालिका के पूर्व कर्मचारी मोहम्मद हसन परसू वाले ने अपनी जान पर खेलकर नदी में छलांग लगाई और अन्य युवाओं ने भी नदी में कूदकर उस व्यक्ति को बाहर निकालने का प्रयास किया। सूत्रों ने बताया कि डूबने वाला व्यक्ति उसे बचाए जाने का विरोध कर रहा था। उसने गोताखोरों के साथ हाथापाई भी की और उनके हाथ से छूटकर वह खुद तैरते हुए आगे निकल गया। खास बात ये थी कि इस पूरे शोर शराबे और हंगामे के दौरान दिग्रस पुलिस दूर दूर तक नजर नहीं आई। मोहम्मद परसू वाले और उनके अन्य युवा साथियों ने अपनी जान जोखिम में डालकर उस व्यक्ति को जीवन दान देने की पूरी कोशिश की, लेकिन उस व्यक्ति ने कोई प्रतिसाद नहीं दिया। आखिरकार आगे कुछ दूरी पर वाल्मीकि नगर और गंगा नगर के पास स्थित बाईपास पुल पर कुछ लोगों ने उसे नदी से बाहर निकाला। सूत्रों ने बताया कि नदी में छलांग लगाने वाले उस व्यक्ति का नाम रवि बेदरकर है। उसकी उम्र अंदाजन 50 साल है और वह बड़ा मारुति मंदिर परिसर का निवासी है। खबर लेके जाने तक संबंधित व्यक्ति ने किस कारण से नदी में छलांग लगाई, क्या वह आत्महत्या का प्रयास कर रहा था, इस बाबत कोई जानकारी हाथ नहीं आई थी। सूत्रों ने बताया कि लोगों ने उसे पकड़कर दिग्रस ग्रामीण अस्पताल पहुंचाया, जहां उस पर उपचार किया गया। INBCN NEWS के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।